फ्रेंड्स, आपका स्वागत है चैनल MISSION MARKETING में। और जैसा कि कल हमने वीडियो में जो है केमिकल सेक्टर की बात की थी, तो आज हम उस चीज़ को आगे बढ़ाते हुए चलेंगे। और जैसा कि केमिकल इंडस्ट्री की बात हुई थी तो वहाँ जैसे टाटा केमिकल्स, बायर्स, सिंजेंटा, कोरोमंडल, इस तरीके की बहुत सारी कंपनियाँ हैं, सुमिटोमो केमिकल्स है। तो ये केमिकल सेक्टर की कंपनियाँ हैं। तो केमिकल सेक्टर की जो कंपनियाँ हैं उनकी स्टॉक मार्केट में कैसी प्रेजेंस होती है और किस तरीके से जो है आपको पता लगता है कि ये कंपनियाँ किस तरीके से परफॉर्म कर रही हैं। तो सपोज करो कि अगर हम टाटा केमिकल्स की ही बात करते हैं तो टाटा केमिकल्स की साइट पे आ जाते हैं। टाटा केमिकल्स की ये साइट है, ये ओवरऑल ग्रुप की साइट है। तो इस पे अगर हम देखें कि ये क्या-क्या करती है, कहाँ-कहाँ है, तो इसकी जियोग्राफी में ये Asia, North America, Europe, मतलब बहुत सारी जगह फैली हुई है। अब बात करें India में ये क्या करती है, कौन से प्रोडक्ट बनाती है, तो वो भी बहुत सारे प्रोडक्ट हैं। इन प्रोडक्ट में इनका एक विशेष है एग्री साइंस करके, जो टाटा रैलीज के नाम से जो है आपको बाजार में प्रोडक्ट दिखते हैं। ये जो रैलीज है इसमें एग्रीकल्चर के केमिकल, हाउस होल्ड के केमिकल, सीड वगैरह, ये सारी चीज़ें होती हैं जो किसानों के काम की होती है। यहीं से आप भी अपने केमिकल लेते हो। अगर आप देखोगे कि भाई ये जो है क्या केमिकल बनाती है, तो इसमें जो है यहाँ अगर आप इसका India का बिजनेस देखोगे तो उसमें crop protection, seed, household product, crop nutrition, animal nutrition और कॉन्ट्रैक्ट manufacturing. कॉन्ट्रैक्ट manufacturing में ये है कि जो केमिकल्स ये बनाती है तो दूसरों को भी देती है केमिकल्स के फार्मूले। और क्रॉप न्यूट्रिशन में जो है क्रॉप में डलने वाले जो भी माइक्रो न्यूट्रिएंट वगैरह होते हैं उन वो होते हैं। बेसिकली जो आप पेस्ट कंट्रोल में यूज करते हो वो इसके तीन प्रोडक्ट हैं, हाउस होल्ड प्रोडक्ट। अगर आप देखेंगे तो यहाँ से आपको वो दिख जाएंगे। सबसे पहला प्रोडक्ट तो इनका जो है वो इमिडा है, इमिडा क्लोरोपिड, जिसे लोग जो है ना जब दीमक का ट्रीटमेंट करना होता है तो 80% पेस्ट कंट्रोलर यही कहते हैं कि जी प्रीमाइस चाहिए, लेकिन प्रीमाइस में जो है वो टेक्निकल क्या है वो किसी को नहीं पता है। प्रीमाइस में जो टेक्निकल होता है वो होता है इमिडा क्लोरोपिड, और ये टेक्निकल बहुत सारी कंपनियां बनाती हैं, तो टाटा भी जो है वो बनाती है। एक टाटा का जो है इमिडा आता है, ये इमिडा है 2 नंबर पे टाटा का, और पहले नंबर पे इन्होंने दिया है लैम्डा साइपरमेथ्रिन।
तीसरा प्रोडक्ट जो है इसका है फिप्रोनिल। फिप्रोनिल जो कॉकरोच के लिए काम आता है, तो बेसिकली हाउस होल्ड के लिए इसने ये तीन प्रोडक्ट इसके जो है जाने जाते हैं। और यदि बात करें हम इसके बाकी केमिकल जो एग्रीकल्चर में यूज होते हैं उनकी, तो यहाँ आप देख सकते हैं इंसेक्टिसाइड हैं, हर्बिसाइड हैं, फंजीसाइड हैं और बायोपेस्टिसाइड हैं। चार कैटेगरी में ये जो है केमिकल बनाती है। और अगर इनके प्रोडक्ट भी आप देखेंगे नीचे स्क्रॉल करके तो आपको अच्छी खासी रेंज जो है मार्केट के वो दिखाई देगी। यदि हम एक एक प्रोडक्ट का रिव्यू करने के लिए लगेंगे तो हमें काफ़ी समय लगेगा, वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, तो हम इनके ऊपर से अलग से वीडियो लाएंगे। ये आपने इंसेक्टिसाइड देखे, अभी आप जो है इनके हर्बिसाइड देख सकते हैं। हर्बिसाइड में भी काफ़ी अच्छी रेंज इनके पास उपलब्ध है। तो जिनके पास रेंज है, प्रोडक्ट हैं, वो केमिकल कंपनियां भी ठीक कर रही हैं। ये फंजीसाइड की इनकी रेंज है, और ऐसा नहीं कि खाली फंजीसाइड में एक दो फंजीसाइड है, इनके पास जो है डिफरेंट तरीके से हैं। और जो यूनिक इनका है वो है बायोपेस्टिसाइड, जो बड़ा लेटेस्ट है मार्केट में। और ये इनके पास अभी केवल जो हैं चार ही इस तरीके के प्रोडक्ट हैं जो यूनिक हैं। एक नीम से है, एक फ्लोम। तो इसके बारे में हम लोग जो है अलग से एक एक वीडियो हर टेक्निकल्स के ऊपर लाएंगे। इन वीडियो का जो है एग्रीकल्चर में इस्तेमाल होता है। तो सबसे पहले हम जो तीन प्रोडक्ट हमारे हाउस होल्ड के थे उनके ऊपर बनाएंगे, उनका विश्लेषण करेंगे, क्योंकि हम लोग वीडियो बनाते हैं पेस्ट कंट्रोल की, लेकिन धीरे-धीरे इनको भी हम छोड़ेंगे नहीं, इनको भी लेंगे। अब ये तो बात होगी कि कंपनी क्या करती है, कैसे करती है, कहाँ करती है। तो मल्टीनेशनल कंपनी है, India में टाटा रैलीज के नाम से इसके केमिकल्स भी आते हैं, इसके सीड भी आते हैं, इसके पेस्टिसाइड भी आते हैं, हर्बिसाइड भी आते हैं, फंजीसाइड भी आते हैं और बायोपेस्टिसाइड भी आते हैं। और इसके अलावा जो हम लोग पेस्ट कंट्रोल में इस्तेमाल करते हैं वो तीन प्रोडक्ट जो हैं वो भी आते हैं। तो ये बात हुई इसके कामकाज की, कंपनी की। अब बात करते हैं कि शेयर मार्केट में ये दिखती कैसी है। तो ये टाटा केमिकल्स कंपनी का जो है वो एक चार्ट है जो पाँच मिनट टाइम फ्रेम पे आप देख पा रहे हो। आप देखोगे कि ये जो रेड वाला पोर्शन है, मतलब यहाँ जो है बेचने वाले से, बायर और सेलर होते हैं ना, तो जो सेलर होता है वो रेड कलर की कैंडल से रिप्रेजेंट होता है। तो यहाँ सेलर हावी है इस समय, जब ये यहाँ ग्रीन रहा तो ये बायर हावी था। अब ये पाँच मिनट का चार्ट है, आपको लग रहा होगा इसमें तो ऊपर नीचे ऊपर नीचे यही हो रहा है। तो हमें जो है सबसे ज़रूरी होता है कि टाइम फ्रेम जो है ना वो चेंज करके देखना पड़ता है। अब यदि हम इसको एक मिनट की कैंडल लगाएं या एक मंथ की लगाएं तो दोनों में ज़मीन आसमान का अंतर होता है। अभी हमने जो है वन मंथ कैंडल लगाई है, यानी कि एक हरी या लाल जो ये कैंडल आप देख रहे हैं वो एक महीने की एक है। हमने जो कल कहा था कि लंबे समय से ये जो है वो परफॉर्मेंस नहीं दे रहा है मार्केट, तो वो ये है। यहाँ से अगर आप देखेंगे तो ये कोई विशेष इसमें उतार चढ़ाव जो है नहीं है। और ऐसे ही जब आप जो है देखोगे तो ये कितना लंबा पीरियड है, एक कैंडल एक महीने की है, समझ लो कि एक महीने में कितना ऊपर नीचे हुआ होगा, वहीं के वहीं ये बैठा हुआ है। 2021 में थोड़ा बहुत जो है वो संभलना सेक्टर ने शुरू किया और 21 के बाद ये आप जो है यहाँ 24 की शुरुआत देख रहे हैं। तो इतने लंबे समय से जो सेक्टर परफॉर्म नहीं कर रहा है और ये जो परफॉर्मेंस है, जो आज का इंडेक्स की परफॉर्मेंस है, उसके मुकाबले कुछ भी नहीं है, बहुत कम है। यानी कि ये जो है कम से कम जो 1100 सवा ग्यारह सौ दिखाई दे रहा है, ये 4000 से 5000 के आसपास होता तो थोड़ा बहुत जो है हम कह सकते थे कि कोशिश कर रहा है इंडेक्स के साथ चलने की। ये सारी स्थिति है। इसमें जो है अब हम देखते हैं कि भाई जो करंट चल रहा है उसमें क्या है। तो ये जब हम लंबा देखते हैं चार्ट तो दूर का दिखता है, फिर हम इसको जो है डेली के हिसाब से देखते हैं। तो डेली के हिसाब से अगर आप देखेंगे तो आपको दिख जाएगा कि भाई हाँ, बहुत ज़्यादा जो है इसमें वॉलेटिलिटी हो रही है। क्यों हो रही है? क्योंकि आप नज़दीक का देख रहे हैं, आप लॉन्ग टर्म में नहीं देख रहे हैं। यदि आपने जो है इसमें तीन साल चार साल के लिए पैसा लगा रहे हैं तो वहाँ हमें लंबा चार्ट देखना होता है कि क्या चांसेस हैं। और जब मार्केट हाई पे है और ये भी जो है आपको ऊपर की तरफ दिख रहा है और सेक्टर जो है ओवरऑल गिरा हुआ है, तो यहाँ भी पैसे लगाने का अभी कोई दिखाई नहीं दे रहा है रास्ता। यानी कि मेरी सलाह में यहाँ अभी पैसा लगाना बनता नहीं है, वेट करना बनता है। अब इसको और छोटा करेंगे।
एक दिन से हम इसको जो है वो 45 मिनट पे ले आते हैं। 45 मिनट में आप देखोगे तो सिनेरियो कुछ दूसरा होता है, और जब पाँच मिनट में देखोगे तो डिफरेंट होता है। जो लंबे समय के लिए ट्रेडिंग करते हैं उनको पाँच मिनट दस मिनट के चार्ट देखने नहीं होते, वो सीधा जो है मंथली, वीकली और डेली ही देखते हैं और उसी के आधार पर डिसीजन लेते हैं। यूट्यूब पे आप चार वीडियो जो है वो देख लीजिए शेयर मार्केट की, तो आपको 400 वीडियो रिकमेंड कर देंगे और हर वीडियो आपको यही बताएगी कि आपका पैसा जो है आज लगाइए और कल डबल कर देंगे। तो ऐसा मार्केट में जैसा बताया जाता है ऐसा होता नहीं है। सबसे ज़रूरी है पेशेंस रखना और पेशेंस के साथ-साथ जो है आपको नॉलेज रखना। तो जो ये चैनल है इस पे हम जो है ज़्यादातर नॉलेज की ही बात करेंगे, अभी इन्वेस्टमेंट की कोई बात हम नहीं करेंगे। हम सिर्फ ये देखेंगे कि जो लोग बताते हैं उसमें कितनी सच्चाई और कैसे काम होता है, ताकि हमें जो है इसकी जानकारी रहे। इसी तरीके से हम जो है और भी केमिकल्स की वीडियो लाते रहेंगे, उसमें एनालाइज भी करेंगे। और जी ये कैंडल वाली बात हमने बताई है, आने वाली वीडियो में हम धीरे-धीरे एक-एक करके ये भी बताएंगे कि ये कैंडल बनती कैसे हो और इसकी फॉर्मेशन जो होती है उससे कैसे पता लगता है, कैसे अनुमान लगता है कि मार्केट ऊपर जाएगा कि नीचे जाएगा, कब ऊपर जाएगा, कितना जाएगा, कैसे जाएगा, वो सारी चीज़ें वन बाय वन करके हमें सीखने को यहाँ मिलेंगी। तो आज हमने टाटा केमिकल्स के बारे में जिक्र किया। अभी टाटा केमिकल्स में कोई मूवमेंट नहीं है, कोई इन्वेस्टमेंट नहीं है, सिर्फ ये जो है एनालाइज करने के पर्पज से और एजुकेशन पर्पज से हमने आपको दिखाया है।